Hey guys welcome back to the channel this is Sameer and you are watching MSQ vlogs. तो गाइस हम लोग है ASHRAFI GOAT FARM पे एक और वीडियो पे आप लोगों का स्वागत करते हैं। हमारे साथ है दद्दू भाई और इस वीडियो में भी हम लोग आपको बहुत ही बेहतरीन चीज़ आपको दिखाने वाले हैं जो कि इनको देना है। ये एक्चुअली कस्टमर का बकरा है लेकिन इसे भी निकालना है, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम भाई।
वालेकुम अस्सलाम समीर भाई।
दद्दू भाई ये आ, ये बकरा भी देना है क्या?
हाँ ये बकरा भी सेल करना है।
ये भी पलाई पर है अपने पास?
हाँ।
कौन सी ब्रीड है दद्दू भाई ये?
ये मालवा में है।
मालवा में?
हाँ।
माशाल्लाह बहुत बढ़िया। मालवा बहुत रेयर ऐसे बकरे देखने को मिलते हैं। दद्दू भाई क्या ऐसी खास वजह है, क्यों ऐसे मालवा में ऐसे बकरे बहुत जल्दी देखने को नहीं मिलते?
मालवा भी लोग ब्रीड इतना ले नहीं रहे।
अच्छा हम्म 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 हम्म।
kota kota के पीछे लोग हैं और मालवा के साथ स्लो ग्रोथ लेता है।
ओके इसीलिए क्या
हाँ और लेकिन जब जो लेता है तो वो बहुत मतलब खूबसूरती में हाँ।
बहुत अच्छी अच्छी ग्रोथ लेता है ये। मतलब मैंने को मतलब मैं सोच रहा था कि शायद ये sojat वगैरह होगा लेकिन ये मालवा है।
नहीं नहीं नहीं।
मैं सरप्राइज़ हो गया बकरे को देखकर माशाल्लाह। ये देखिए आप क्वालिटी बकरे की,
इसमें ना देखो समीर भाई इसका सींग जो है ना ये थोड़ा घस दिया है वह।
इसने खुद से ही मतलब हाँ ओके हाँ हाँ
हाँ ये देखो इतनी बड़ी इसकी ओरिजिनल सींग है ये इसने घस दिया केज के ऊपर।
अच्छा ये घस के इतनी छोटी हो गई।
हाँ ये वाली एक सींग।
ओके सही है। और कितने दांत पर है ये बकरा दद्दू भाई?
ये पूरा आठ दांत पे हो गया।
आठ दांत कर लिया, ठीक है। क्या वेट पर होगा दद्दू भाई ये?
ये समझ लो ना वजन कर लेते हैं अपन इसका लेकिन फिर भी मैं एक आइडिया देता हूँ मेरे ख्याल से मेरा जजमेंट मतलब बहुत कम गलत होता है।
चलो कर लेते हैं। हम्म हम्म
ये मेरे ख्याल से सेवेंटी सेवन एटी के बीच में होगा।
<laughs> सेवेंटी सेवन एटी के जी होगा।
हाँ।
कितने महीने से दद्दू भाई ये अपने पास?
ये मेरे पास डेढ़ साल से।
डेढ़ साल से ही अपने पास, पूरे दांत कर चुका है ये माशा।
हाँ हाँ। दो दांत का कुछ मेरे पास था शायद।
हम्म तो कस्टमर ने मतलब पिछले साल यहाँ से मतलब कुर्बानी उन्होंने नहीं की क्या?
नहीं नहीं।
ओके बहुत बढ़िया। चलिए अपन वज़न करवा लेते हैं इसका।
और इसका थोड़ा पीछे के पैर में ना थोड़ा पीछे के पैर में लचक है।
हम्म अच्छा मतलब थोड़ा सा चला के दिखा दो।
हाँ चला आगे से चला। वो किसी को मालूम नहीं पड़ेगा लेकिन अपना काम है बोलना।
हम्म कौन से पैर में? मेरे को भी नहीं समझ में आ रहा है।
ये पीछे वाले।
तो ये राइट वाला या लेफ्ट वाला?
हाँ ये राइट वाला।
राइट वाले पैर में मेरे को तो नहीं समझ। लचक मतलब कैसा है, आपको क्या लग रहा है उसमें?
समझो इसको एक थोड़ा सी ठंडी का असर हुआ था तो उसकी थोड़ा चाल में फ़र्क आया है लेकिन वो थोड़ा जैसा ठंडी कम होगी ना गर्मी में खुद ब खुद हो जाएगा कैल्शियम वैल्शियम चालू है उसका।
ओके हम्म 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 अच्छा तो कुछ ऐसा मेजर इशू नहीं है?
थोड़ा उसको तकलीफ है। नहीं नहीं थोड़ा है।
अच्छा हाँ अभी थोड़ा सा ऐसा लग रहा है।
हाँ हाँ।
हम्म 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 बकरा पूरा गुलाबी है ये माशाल्लाह। और इसके पैर पुर्जे जो है ना वो भी बहुत मोटे हैं, क्यों डबल हड्डी डबल हड्डी क्या बोलते हैं, ये उस टाइप का बकरा होगा शायद। हाँ एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
नहीं मैं काला दिखाने
हाँ ये ज़ीरो, ठीक है। अभी हम लोग अंदर बकरे को डालेंगे। दद्दू भाई आपने क्या वेट बताया था?
मैं सेवेंटी सेवन से अस्सी के बीच में हूँ।
सेवेंटी सेवन एटी के जी आपने बताया था। अपन चेक करते हैं।
भाई कांटे की ज़रूरत ही नहीं होनी चाहिए यहाँ पे तो यार। <laughs> अस्सी किलो प्लस फिफ्टी मतलब साढ़े अस्सी किलो हो गया ये।
और अभी फ़ीड नहीं खाया है अभी।
हाँ अभी तो फिट शुरू नहीं हुई अपने यहाँ पर ठीक है। अभी टाइम हो रहा है लगभग दो बज रहे होंगे ना?
हाँ।
हाँ तो मतलब इसको अगर अपन फ़ीड वगैरह डाल दे तो eighty three eighty one eighty two जाएगा है ना?
नहीं नहीं
सही है। इसको बिना खींचे इसको चलने दो नॉर्मल जैसे चलता है कुदरती।
नहीं सही हो गया।
हाँ ये देखिए मतलब लोगों को ये नहीं लगे कि ज़बरदस्ती अपन खींच रहे थे बकरा अच्छा है माशाल्लाह। एटी के जी इसका वेट है और इसने पूरे दांत कर चुका है ठीक है। कस्टमर का बकरा है ASHRAFI GOAT FARM पर ये पलाई पर है। तो भाई क्या रेट इसके कोट कर रहे हैं?
इसका तो समझो ना आस्किंग प्राइस है चालीस हज़ार रुपये।
फोर्टी थाउज़ेंड नेगोशिएट होगा कुछ?
हाँ हल्का हो जाएगा।
नेगोशिएट हो जाएगा फोर्टी थाउज़ेंड ये कोट कर रहे हैं।
अस्सी किलो का बकरा है।
अस्सी किलो का बकरा है।
मालवा है। इसकी लटक देखो झालर देखो।
और समझो और अभी तो थोड़ा सा ये बीमारी से उभरा है।
और ये हाँ अभी और बढ़ने वाला है।
अब ये और पकड़ेगा मेरे ख्याल से बहुत जगह है इसके अंदर। क्या एक्सपेक्टेशन है अगर ईद तक कोई रख देता है दद्दू भाई अपने पास?
समझो ना नब्बे नाइन्टी फाइव किलो तक।
जाएगा? क्योंकि मेरे को भी ऐसा लग रहा है इसके अंदर उतना पोटेंशियल अभी है।
इंशाल्लाह। अभी ये उतर गया है ना वो थोड़ा उसके पैर के वजह से थोड़ा उतर गया है बकरा।
हम्म हम्म हम्म। जब ये बीमार हुआ था दद्दू भाई तब ये जैसे आप बता रहे थे कि ये ठंडी का कुछ असर इस पर हुआ था हवा का तो तब ये क्या वेट पे था?
हाँ हाँ।
अभी ये तो एट्टी पे है।
समझो अपने इसको अभी ना पहली बार ये डेढ़ साल में कांटे पे चढ़ा होगा।
आज। क्या बात कर रहे हैं? आज तक कस्टमर ने भी कभी नहीं बोला इसका वेट के लिए?
नहीं इनके कस्टमर अब्रॉड में रहते हैं तो वो कभी आए नहीं ना कांटा पे कभी बकरा चढ़ा है ये।
ओके। अच्छा एक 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 मैं एक है ना जनरल नॉलेज की बात मैं अपने लिए पूछता हूँ। कौन से कस्टमर ज़्यादा अच्छे होते हैं अब्रॉड वाले के अपने लोकल के मुंबई वाले?
सभी अच्छे रहते हैं समीर भाई।
मतलब नहीं क्या कोई कस्टमर वेट बहुत माँगता है कोई कस्टमर कंटिन्यूसली यहाँ पर आते रहते हैं कोई आते हैं तो खुद अपने हाथ से खिलाई पिलाई करते हैं।
नहीं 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 ऐसा तो अपने यहाँ पर तो ऐसा है अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ खिलाई पिलाई तो थोड़ा उनका शौक है यार।
हम्म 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 अच्छा लगता है सही है।
वो करते तो उसमें तो अपने को भी अच्छा लगता है।
तो ज़्यादातर मेरे हिसाब से अब्रॉड वाले कस्टमर हैरान नहीं करते वेट के लिए बीमारी के लिए।
नहीं अभी तो देखो ऐसा है कि सभी मैं जितने भी अभी मेरे को साढ़े तीन साल हुए तो अभी तक तो मेरे को ऐसा कोई मिला नहीं है कस्टमर।
हम्म हम्म। ओके सही है।
कुछ अपनी गलती रहती है तो अपन वहाँ पर अपन नेगोशिएट वो कर लेते हैं।
हम्म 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 हम्म, सही है। और दद्दू भाई की एक बात मैं बता दूँ मैं आज फर्स्ट टाइम दद्दू भाई का आ, इनके फार्म पर दद्दू भाई के साथ शूट कर रहा हूँ हालांकि दो तीन बार ऐसे मुलाकात ज़रूर हुई है। दद्दू भाई का रिकॉर्ड मैंने अपने दोस्तों से सुना काफ़ी लोगों से सुना कि दद्दू भाई बहुत फ्लेक्सिबल इंसान है। अगर कहीं पर कस्टमर सेटिस्फाई नहीं हो रहा है तो इन्होंने बकरे भी एक्सचेंज करके दिए हैं ईद में पलाई के टाइम पर। और उसमें की एक मिसाल मेरा खुद का दोस्त है जिसका नाम है ममदी मैं ऑफ ऑन कैमरा बोलूँगा। उसके साथ अगर उसका बकरे से उसका सेटिस्फेक्शन नहीं आ रहा था दद्दू भाई ने उसको दूसरा बकरा एक्सचेंज करके दिया था है ना?
हाँ
तो ऐसा इनका नेचर है माशाल्लाह बहुत फ्लेक्सिबल है कस्टमर के साथ में। तो और रिजल्ट ओरिएंटेड है। <laughs> रिज़ल्ट ओरिएंटेड है।
ऐसा नहीं है कुछ होते हैं। लास्ट ईयर भी कुछ बकरे मेरे पास हुए थे ऐसा नहीं कि नहीं।
हाँ। हम्म हम्म
कुछ बकरे मतलब जो पहले नब्बे किलो पे थे बाद में वो बारिश के टाइम पे बकरे थोड़े वज़न तोड़ दिए थे।
हम्म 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 बारिश में तो भाई हम्म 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 बारिश में अच्छे अच्छे बकरे टूट जाते हैं भाई।
ऐसा नहीं कि मैं झूठ बोलूँगा कि मेरे पास गए नहीं बकरे कुछ। मैंने डेढ़ सौ किलो का बकरा भी डिलीवरी किया था लास्ट ईयर।
माशाल्लाह।
और मैंने मतलब नब्बे किलो का बकरा मेरे पास जो तुला था रमज़ान बाद वो बकरा मैंने समझो कस्टमर को दो महीने बाद 84 85 किलो पे भी दिया अस्सी किलो पे भी दिया।
हम्म हम्म। अच्छा दो दो महीने में?
रिवर्स हो गए। मतलब रिवर्स हुए बकरे नब्बे किलो
अच्छा ओके ओके। अच्छा नब्बे किलो का बकरा अस्सी किलो पे भी आया वैसा भी आपने दिए हो।
अस्सी बयासी किलो पे भी दिया हो मैंने।
और 150 केजी का भी बकरा वह यहाँ से डिलीवर हुआ है।
वन फोर्टी नाइन पॉइंट हाँ। हाँ।
तो ये मतलब एक अचीवमेंट ही है कि मुंबई के अंदर आप खुद यहाँ पर 150 केजी तक के बकरे आप ले जा रहे हो और जिसमें सबसे बड़ा रोल होता है ये हमारी बैक एंड टीम का।
ये अपने रहमत भाई है।
आपने रहमत भाई है और और भी लोग हैं जो
ये मेरे को धोखा देके भाग गया था एक महीने से। शादी थी इसकी बहन की पंद्रह दिन बोले गया एक महीना लगा दिया।
अच्छा हाँ हाँ हाँ
उस बीच में मैं बहुत परेशान हो गया था फार्म को लेके।
अच्छा तो अभी मेरे ख्याल से आप वापस से <laughs> सही है स्टेबल हो गए।
ये सरफराज है ये सब।
क्योंकि हम्म ये अपनी सारी टीम है और
हाँ ये लोग एक महीने से चले गए थे।
अच्छा ये अभी ये भी गए थे भाई साहब?
हाँ दोनों जन चले गए थे।
अच्छा तो अभी है ना? तो अगली बार अगर वीडियो बनेगा तो तुम लोग दिखोगे ना? पता चला कहीं और ही है ये लोग।
नहीं नहीं ये कहीं नहीं जाने वाले।
अच्छा दो साल बाद जाएँगे।
अब मेरा हो गया दो साल बाद।
सही है। तो इसके फोर्टी थाउज़ेंड ये कोट कर रहे हैं। बकरा ASHRAFI GOAT FARM पे है। दद्दू भाई का नंबर मैं स्क्रीन के ऊपर दे दूँगा। आप आए चेक करें वेट करें। बकरा अभी जस्ट इसको जो हल्का सा जो पैरालिसिस का अटैक आया था वो सही हो चुका है। बकरा और अभी ग्रो करेगा ठीक है? वैक्सीन वगैरह सब दी गई है इसको दद्दू है ना?
हाँ डेढ़ साल से भाई।
तो अभी भी सारी चीज़ें डन है ना?
अभी डीवॉर्मिंग पिछले हफ़्ते की है चार पाँच दिन पहले की है।
ओके ओके सही है। तो गाइज़ जिस किसी को भी इस बकरे में इंटरेस्ट है आप आए यहाँ पर बकरा देखे पसंद करें और दद्दू भाई का नंबर मैं स्क्रीन पे दे दूँगा आप लोग इनसे बात करें और ये बकरा लेकर जाए ठीक है?
ये सिंग का भाई दिखा दीजिए।
और ये सिंग मैं आपको थोड़ा सा क्लोज लुक देता हूँ आपको। ये सिंग इसने घस के तोड़ दिया है। वैसे इस पर कुर्बानी वगैरह का तो कोई मसला नहीं है ना?
हाँ है क्योंकि इसकी जो ओरिजिनल सिंग है देखो वो यही है।
संभालो। हम्म हम्म। सही है। वैसे इसमें अभी और आठ छः महीने है तो थोड़ा बढ़ भी जाएगी मेरे ख्याल से सिंग तो।
नहीं बढ़ेगी नहीं इसको शेप कर सकते हैं अपन।
हम्म इसको शेप कर देंगे।
शेप कर दूँगा।
तो कुर्बानी तो हो ही जाएगी ना।
हाँ हाँ हाँ।
ठीक है चलेगा। तो ये वीडियो क्लोज करते हैं गाइस मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में। जब तक के लिए गुड बाय टेक केयर अल्लाह हाफिज़।